नमस्कार, आज के इस वीडियो के माध्यम से आज हम कुछ एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो है वो बातें करने वाले हैं। I hope आपको जो है वो ये समझ आएगी चीज़ें। काफ़ी अच्छी जो है वो मैं बातें यहाँ पे बताऊंगा आपको, जो आपको एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से आएगी। बायोलॉजी क्विक रिवीजन यहाँ पर देखने को मिलेगी आपको सभी एग्ज़ाम्स के लिए, HPSSC के लिए, HPSC के लिए, HPAS के लिए, HPTET के लिए, फॉरेस्ट गार्ड के लिए, HP police के लिए, सभी एग्जाम से रिलेटेड मैं आपको ये वीडियो बना रहा हूँ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो का लेक्चर जो हमारा सातवां लेक्चर होगा आज। तो अगर आपने पिछले लेक्चर नहीं देखे तो आप ऊपर आई बटन में देखिएगा, मैंने आपको कंप्लीट वहाँ पर जो है वो बॉटनी करवाई है, complete botany in general science, तो आप उसको जो है देख सकते हैं। GK Trick app को डाउनलोड कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले तो HP police वालों के लिए या HPPSC वालों के लिए या HPSSC के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए इंडिया जीके और HP GK के नोट्स अवेलेबल हैं। तो आपने क्या करना है, GK Trick app के अंदर जो है वो डाउनलोड करना है उसको। सबसे पहले तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आपको नंबर या किसी भी ईमेल से जो है वो एनरोल करना है वहाँ पे। और जब एनरोल करोगे तो स्टोर सेक्शन आपको दिखेगा, तो स्टोर सेक्शन पे क्लिक करना है, आपको इंडिया जीके प्लस HP GK के नोट्स वहाँ पे मिलेंगे। साथ ही साथ आपको HP biology की जो है वो टेस्ट सीरीज जो HPTET वाले हैं उनके लिए खास तौर पे, और HPTGT वाले हैं या उनके लिए खास तौर पे, या CTET की तैयारी कर रहा है कोई उनके लिए भी खास तौर पे है, तो वो भी मिल जाएगी। बायोलॉजी के वीडियो लेक्चर्स भी आपको बिछाए मिल जाएंगे इस स्टोर सेक्शन के अंदर, तो आप इसको जो है वो देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल को जो है वो ज्वाइन कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर मैं पीडीएफ वगैरह शेयर कर देता हूँ। और साथ साथ जो है बुक्स अगर लेना चाहते हैं general science की तो आप उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले सकते हैं जीके की, ठीक है। तो आज हम जो है वो बात करने वाले हैं कुछ नाइट्रोजन साइकिल के बारे में। सिंपल देखिए, नाइट्रोजन साइकिल में हमें कुछ नहीं करना है। सबसे पहले देखो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन क्या होता है। नाइट्रोजन फिक्सेशन में क्या होता है, ये प्रोसेस रहती है जिसमें हम एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को कन्वर एक तरह से नाइट्रोजनस कंपाउंड में जो है कन्वर्ट करता है लिविंग बीइंग के थ्रू। तो आपको याद रखना है कि नाइट्रोजन फिक्सेशन किसके मदद से होती है, आपकी वो राइजोबियम के मदद से होती है, ठीक है, कुछ बैक्टीरिया की मदद से होती है, ये आपको याद रखना। तो राइजोबियम जो है वो लेग्यूमिनस प्लांट्स में आपका नाइट्रोजन फिक्स करता है। तो नाइट्रोजन फिक्सेशन करना in the form of nitrogenous compound, उसको क्या बोलते हैं आप, नाइट्रोजन फिक्सेशन। क्या बोलते हैं उसको, नाइट्रोजन फिक्सेशन। अब अमोनिफिकेशन क्या होता है इतना आप समझिए। अमोनिफिकेशन यहाँ पर देखिए फॉर्मेशन होता है अमोनिया का। किस चीज़ का फॉर्मेशन होता है, अमोनिया का जो है यहाँ पे फॉर्मेशन देखने को मिलेगा किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड से, लाइक आपका कोई भी प्रोटीन्स जो है या एमिनो एसिड जो है, ठीक है, या फिर न्यूक्लिक एसिड की मदद से जो आपका किस में कन्वर्ट होंगे, अमोनिया में कन्वर्ट होंगे। तो यानी कि यहाँ पर देखो अमोनिया का स्ट्रक्चर क्या होता है, एन एच थ्री, फॉर्मूला क्या होता है, एन एच थ्री। अमोनिया का अगर स्ट्रक्चर बनाएंगे तो उसमें तीन, दो लोन, एक लोन पेयर होता है और एक आपका हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड पेयर होते हैं। इस तरह का आपको याद रखना है। तो अमोनिफिकेशन में क्या है, हमारा अमोनिया जो है वो बन रहा है प्रोटीन्स और न्यूक्लिक एसिड से। अब नाइट्रिफिकेशन में क्या होता है, सिंपल देखिए, नाइट्रिफिकेशन में क्या होता है कि यहाँ पे हम अमोनिया को कन्वर्ट करते हैं नाइट्रेट्स में। किस में करते हैं, नाइट्रेट्स में, ठीक है। और यहाँ पर बैक्टीरिया कौन सा लगता है आपका, नाइट्रो बैक्टीरिया लगता है। कौन सा बैक्टीरिया लगता है, नाइट्रोसोमोनास बैक्टीरिया लगता है, ठीक है। इस चीज़ को आपने याद रखना है। अब देखो डीनाइट्रिफिकेशन क्या होता है। डीनाइट्रिफिकेशन क्या होता है कि अगर हमें नाइट्रेट से वापस अमोनिया बनाना है तो वो क्या होता है, को क्या होता है आपका डीनाइट्रिफिकेशन होता है। इस चीज़ को आपने जो है अच्छे से याद रखना है। और यहाँ पर आपको ज़्यादातर सीडोमोनास बैक्टीरिया देखने को मिलता है, डीनाइट्रिफाइंग बैक्टीरिया। इस चीज़ को आपने जो है वो याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ से क्वेश्चन जो है वो बनते हैं। तो नाइट्रोजन साइकिल आपकी नाइट्रोजन फिक्सेशन करने से है, जिसमें आपका अमोनिया, नाइट्राइट और नाइट्रेट बनता है, ठीक है। इस चीज़ को आपने याद रखना है। अब मैं आपको जो है पॉल्यूशन के बारे में बताता हूँ, थोड़ा सा पॉल्यूशन के बारे में बताता हूँ। सिंपल देखिए, अगर कोई भी हमारे एनवायरनमेंट में एनवायरनमेंट में कोई अनवांटेड चीज़ या फॉरेन पार्टिकल्स ऐड हो जाते हैं, फॉरेन कार पार्टिकल्स का मतलब ये है कि जो एनवायरनमेंट के लिए नहीं बनी होती है, एनवायरनमेंट के लिए जो है वो डेंजरस रहती है, तो वो अगर हमारे एनवायरनमेंट में जो है वो ऐड हो जाए तो उसको क्या बोलते हैं आप, पॉल्यूशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पॉल्यूशन बोलते हैं, ठीक है। अब ये फॉरेन जो पार्टिकल है वो कैसे ऐड होता है, वो जनरली आपको ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से जो है वो देखने को मिलता है ऐड होते हुए, जैसे आपका कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है, मीथेन वगैरह, ठीक है, ये सब या क्या है आपके पॉल्यूशन को क्रिएट करते हैं। इंडस्ट्रियल जो है एफ्लुएंट्स वगैरह होते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो पॉल्यूशन जो है वो काफ़ी सारे प्र-, प्रकार का है। जनरली हम क्या करेंगे, एयर पॉल्यूशन को करेंगे, वाटर पॉल्यूशन को करेंगे, और आपका एक नॉइज़ पॉल्यूशन को करेंगे, एक आपका सॉइल पॉल्यूशन को करेंगे, और एक आपका न्यूक्लियर पॉल्यूशन को करेंगे। ये इतने प्रकार के जो है पॉल्यूशन आपको देखने को मिलते हैं, इस चीज़ को आपने याद रखना है। अब देखिए एयर पॉल्यूशन के बारे में बात करता हूँ। आपको पता है हमारे एटमोस, हमारे जो अर्थ है उस पर एटमॉस्फेयर है। एटमॉस्फेयर का मतलब क्या है कि ग्रुप ऑफ गैसेस, मतलब गैसेस का जो है वो भंडार है, ठीक है। गैसेस भी कौन कौन सी है आप देखो, सबसे ज़्यादा जो है वो नाइट्रोजन है, फिर आपकी ऑक्सीजन है, फिर आपकी आर्गोन है, फिर आपकी कार्बन डाइऑक्साइड है। इस तरह से जो है वो गैसेस का जो है वो जाल बिछा रहता है, तो उसको क्या बोलते हैं, एटमॉस्फेयर बोलते हैं। एटमॉस्फेयर की लेयर भी कराता हूँ मैं आपको अभी थोड़ी देर में, ठीक है। तो अगर उस एयर में जो हमारे एटमॉस्फेयर में जो एयर है उसमें कोई फॉरेन पार्टिकल्स आकर ऐड हो जाता है, ठीक है, तो क्या हो जाता है आपका? एयर पॉल्यूशन होता है आपका। क्या हो जाता है? एयर पॉल्यूशन होता है। या कोई पॉल्यूटेंट ऐड हो जाता है, फॉरेन पार्टिकल को हम यहाँ पे पॉल्यूटेंट भी बोल सकते हैं, तो भी क्या होता है आपका? एयर पॉल्यूशन होता है। अब एयर पॉल्यूटेंट्स के रूप में carbon monoxide, sulphur dioxide, hydrogen sulphide, ठीक है, और आपका हाइड्रोजन फ्लोराइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ठीक है, इस चीज़ को आपको या-, याद रखना है। या फिर हाइड्रोकार्बन कोई ऐड हो जाता है, या फिर अमोनिया ऐड हो जाता है, या फिर टोबैको की जो स्मोक की जो है वो ऐड हो जाती है, या फ्लोराइड की जो स्मोक है वो आपकी ऐड हो जाती है, या फिर जो है आपका एरोसोल्स जो है वो ऐड हो जाता है। तो क्या होता है आपका, वो आपका किस में कन्वर्ट होता है? आपका एयर पोल्यूशन में कन्वर्ट हो जाता है। Sulphur dioxide, sulphur trioxide, nitrogen dioxide, ये आपको देखने को क्या मिलता है कि इसकी वजह से, सल्फर डाइऑक्साइड की वजह से आपको जो है एसिड रेन वाटर देखने को मिलती है, एसिड रेन वाटर देखने को मिलती है, क्योंकि जो आपका सल्फर है वो सल्फ्यूरिक एसिड की फॉर्मेट में जो है वो आप वापस गिरता है, तो उसको क्या बोलते हैं? एसिड रेन बोलते हैं। और एसिड रेन का पीएच कितना होता है? 5.6 से जो है वो नीचे होना चाहिए उसका, ठीक है। अगर किसी रेन का पीएच 5.6 से नीचे है तो आपका क्या बनती है? वो एसिड रेन बनती है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि एसिड रेन होता क्या है, कौन सा उसमें अम्ल देखने को मिलता है, सल्फ्यूरिक एसिड उसमें देखने को मिलता है। इस चीज़ को आपने याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अब एक चीज़ आपको याद रखनी है, आपने भोपाल गैस ट्रेजेडी के नाम सुना होगा, भोपाल गैस ट्रेजेडी के नाम, ठीक है। भोपाल गैस ट्रेजेडी जो है वो 3 दिसंबर 1946 को हुई थी। हमारे एटमॉस्फेयर में एक गैस ऐड हो गई थी, जब एक कंपनी में से, एक फर्टिलाइज़र कंपनी में से जो है मिथाइल आइसोसाइनेट नाम की गैस जो है वो लीक हो गई थी। मिथाइल आइसोसाइनेट नाम की जो है वो गैस लीक हो गई थी। तो ये गैस जो है हमारे एनवायरनमेंट में जो है वो रिलीज़ हो गई थी। तो इसकी वजह से जो है वो हज़ारों बंदों की जो है वो मौत हो गई थी। तो आपका भोपाल गैस ट्रेजेडी जो है वो 3 दिसंबर 1946 को हुई थी मध्य प्रदेश के भोपाल में, इसको याद रखना है। और वहाँ पर रिलीज़ कौन सी हुई थी गैस? मिथाइल आइसोसाइनेट जो है वो रिलीज़ हुई थी गैस, ये भी आपको याद रखना है। अब मैं आपको थोड़ा सा एटमॉस्फेयर की लेयर्स के बारे में बताता हूँ। सिंपल देखो, एटमॉस्फेयर की काफ़ी सारे लेयर्स हैं। ये आपकी मान लो धरती है, धरती से जब हम 16 किलोमीटर ऊपर जाएंगे, 16 किलोमीटर ऊपर, तो आपको कौन सी लेयर देखने को मिलेगी? ट्रोपोस्फेयर की लेयर देखने को, देखने को मिलेगी, ट्रोपोस्फेयर की लेयर। और इसी लेयर में आपको क्लाउड्स, आपको सब कुछ देखने को मिलता है। पशु, पशु पक्षी जो है वो इसी लेयर में होते हैं, मतलब एक तरह से पक्षी भी इसी लेयर में उड़ते हैं ट्रोपोस्फेयर में। अगर आप 16 से पचास किलोमीटर ऊपर जाओ, पचास किलोमीटर तक जाओ, यानी कि धरती से इसका पचास किलोमीटर के आसपास जो है वो लेयर का, सेकंड लेयर का डिस्टेंस होता है। स्ट्रेटोस्फेयर देखने को मिलती है। क्या देखने को मिलती है? स्ट्रेटोस्फेयर। और इसी स्ट्रेटोस्फेयर में आपको ओजोनो की लेयर देखने को मिलती है, जिसको हम क्या बोलते हैं? ओजोनोस्फेयर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ओजोनोस्फेयर। और ये आपकी जो है वो ओजोनोस्फेयर है। क्या है आपकी ये? ओजोनोस्फेयर है। अब जब आप 16 से 80 किलोमीटर ऊपर जाते हो, 16 से 80 किलोमीटर तक जाते हो, तो आपको बीच में क्या देखने को मिलती है? मीजोस्फेयर देखने को मिलती है। मीजोस्फेयर जो है आपको देखने को मिलती है, ठीक है। अब आप 16 से जो है वो सॉरी 100 किलोमीटर के आसपास जाओ तो आपका यहाँ पर आयनोस्फेयर जो है वो देखने को मिलता है। लास्ट में आपको आयनोस्फेयर देखने को मिलती है, ठीक है। इस चीज़ को आपने याद रखना है। तो ट्रोपोस्फेयर में टेम्परेचर जो है वो हमेशा डिक्रीज रहता है, क्योंकि यहाँ पर क्लाउड्स वगैरह हैं, रेन वगैरह होती है, तो उसका मॉइस्चर या ह्यूमिडिटी जो है वो यहाँ पे रहती है। जैसे ही हम स्ट्रेटोस्फेयर में जाते हैं तो टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज होता था। क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर सनरेज वगैरह पड़ती है और जो ओजोन लेयर है वो आपकी यूवी रेज को जो है वो प्रोटेक्ट करती है, तो उसकी वजह से रेडिएशन जो है वो क्रिएट होती है, एनर्जी क्रिएट होती है, तो टेम्परेचर इंक्रीज होता है। मीजोस्फेयर में जो है वो कोई भी ऐसी एनर्जी जो है वो क्रिएट होते देखने देखने को नहीं मिलती, तो मीजोस्फेयर में वापस जो है वो टेम्परेचर क्या होता है, डिक्रीज होता है। लेकिन जब हम आयनोस्फीयर में जाते हैं ऊपर तो टेम्परेचर जो है आपका इंक्रीज देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ पे आयंस रहते हैं आपके, ठीक है। तो ये चार लेयर्स आपने करनी है, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मीजोस्फेयर और आयनोस्फीयर। ये सब आपको जो है याद रखनी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पूछ ली जाती है। अब मैं आपको करवाता हूँ वाटर पॉल्यूशन के बारे में। वाटर पॉल्यूशन क्या होता है? आपको पता है कि हमारा जो है 72% जो अर्थ है वो वाटर से जो है वो घी घिरा हुआ है, यानी कि जो सी वाटर है आपका उससे घिरा हुआ है। और जो दो परसेंट है आपका वो पीने योग्य है, यानी कि रिवर्स का और जो ग्लेशियर्स का है या पॉन्ड्स का है, ये पीने योग्य जो है वाटर देखने को मिलता है। तो दो परसेंट आपका जो है वो वाटर है। अगर हमारे वाटर के अंदर कोई अनवांटेड सब्सटेंस जो है ऐड हो जाता है, मिक्स हो जाता है, जैसे कोई भी इंडस्ट्रियल का एफ्लुएंट, जो इंडस्ट्रियल जो वेस्ट होता है अगर वो वाटर में ऐड होता हो जाता है, या कोई भी हाउस होल्ड आपका जो है गंदगी आपकी वाटर में ऐड हो जाती है, तो क्या होता है, वाटर पोल्यूशन हो जाता है, ठीक है। और हमारे पास देखो वाटर पोल्यूशन जो है वो वाटर भी बहुत कम है, पीने योग्य, और हम उसी को पोल्यूट कर लेते हैं। जैसे आप क्या करते हो, कोई भी नदी होती है, गंगा नदी या जमुना नदी, तो उसमें जो है हम लोग क्या करते हैं, जैसे पूजा वगैरह करते हैं और वो जो सामान है उसमें भी बहा देता है, तो वो भी क्या है आपका वो वाटर पोल्यूशन क्रिएट कर रहा है, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना है आपको। तो देखो इसमें सिंपल याद रखो कि जैसे आपके कोई कार्बोनेट्स ऐड हो गए, सल्फेट्स ऐड हो गए, मैग्नीशियम ऐड हो गया, पोटेशियम ऐड हो गया, अमोनिया ऐड हो गया, ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड ऐड हो गई, कार्बन डाइऑक्साइड ऐड हो गई, कोई इंडस्ट्रियल रिमेन्स ऐड होगा, ठीक है। तो ये सब क्या करते हैं, वाटर पोल्यूशन करते हैं। और ये कहाँ जाते हैं, आपके समुद्र में अगर जाते हैं तो वहाँ पर जो है वो हैवी मेटल्स जो है ये की वजह से जो है यहाँ पे देखने को मिलता है वाटर पोल्यूशन, ठीक है। इस चीज़ को आपने याद रखना है। और वाटर पोल्यूशन को बचा खत कम करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, वाटर पोल्यूशन को कम करने के लिए सिंपल देखिए कि वाटर में आपको कोई भी जो है इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट जो है नहीं डालना चाहिए, ठीक है, ये आपको याद रखना है। हाउस होल्ड जो वेस्ट है वो भी आपको जो है वो वाटर में नहीं डालना चाहिए, ये भी आपको याद रखना है। ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो लोगों को अवेयर कीजिए कि वाटर को स्वच्छ रखिए, ठीक है, तो वाटर को साफ़ सुथरा रखना चाहिए, ठीक है। अब देखिए मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ, जैसे आपका आ, लेक के बारे में, ठीक है, लेक के बारे में लाइट कहाँ कहाँ तक पहुँचती है। तो लेक देखो, लेक आपकी फ्रेश वाटर भी होती है, सॉल्ट वाटर भी होती है, इतना याद रखना है। तो बीच में जो है इसमें जो है वो रीजन देखने को मिलता है, ये थर्मोक्लाइन रीजन होता है, थर्मोक्लाइन रीजन। यहाँ पर कोई भी जो है वो लाइट बहुत कम पेनिट्रेट कर पाती है इस लेयर को, ठीक है। लाइट जो है वो कभी भी थल्ले पे नहीं पहुँच पाती है लेक के या किसी भी समुद्र के, ठीक है। और जो आपको देखने को मिलता है कि जो आपका ये जो ऊपर वाला रीजन होता है, ये आपका लिटोरल रीजन होता है, साइड वाला जो धरती लैंड के करीब होता है, और जो ये वाला रीजन होता है आपका आगे वाला, ये लिम्नेटिक रीजन होता है। यहाँ पर लिटोरल और लिम्नेटिक रीजन में आपको जो है वो लाइट देखने को मिलती है ज़्यादातर, ठीक है। इस चीज़ को आपने याद रखना है। अब साउंड पोल्यूशन के बारे में बात करते हैं थोड़ा सा। साउंड पोल्यूशन में क्या होता है, हम जैसे क्या करते हैं, दुकानदार जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो अपने डीजे वगैरह चला चला के रखते हैं, ठीक है। डीजे वगैरह की वजह से जो है वो जो है ज़्यादातर साउंड पोल्यूशन देखने को मिलता है, ठीक है। तो अनडिजायरेबल या अनवांटेड जो है वो साउंड इफेक्ट जो है वो एटमॉस्फेयर में स्केटर करती है, तो उसकी वजह से साउंड पोल्यूशन होता है, ठीक है। जब पहाड़ी इलाके होते हैं वहाँ पर जो ब्लो हॉर्न होता है, ज़्यादा बड़े हॉर्न जो है पावरफुल हॉर्न होते हैं जो, वो बैन होता है। वो इस वजह से बैन होता है क्योंकि साउंड की वजह से जो है वो धरती में कंपन होता है। अनडिजायरेबल साउंड की वजह से जो है वो लाइट जो आपकी साउंड जो है वो स्केटर होते हैं, उसकी वजह से धरती में कंपन होता है और वहाँ पे आपको जो है वो काफ़ी संभावनाएँ देखने को मिलती है लैंडस्लाइड वगैरह होने की। तो इस वजह से जो है वो साउंड पोल्यूशन जो है वो बैन किया गया है रात को दस बजे के बाद, ठीक है। और इससे जो है वो लोगों को भी जो है वो काफ़ी परेशानी होती है, किसी को जो है वो बहरापन भी हो सकता है, तो वो साउंड पोल्यूशन की वजह से जो है वो आ, हो सकता है। और जैसे जानवर वगैरह होते हैं तो उनको भी प्रॉब्लम्स होती है काफ़ी ज़्यादा, तो साउंड साउंड पोल्यूशन जो है हमको नहीं करना चाहिए, रात को दस बजे के बाद तो नहीं करना चाहिए बिल्कुल भी। फिर आप सॉइल पोल्यूशन देखिए, सॉइल पोल्यूशन देखिए, अगर हम सॉइल में कोई अनवांटेड मटेरियल डाल देते हैं, ठीक है, तो वो सॉइल पोल्यूशन होता है। अब सॉइल में अनवांटेड अनवांटेड पोल्यूशन कैसे हो रहा है, अनवांटेड पोल्यूटेंट ऐड कैसे हो रहा है, हम क्या करते हैं, फर्टिलाइजर्स का यूज़ करते हैं। फर्टिलाइजर्स यानी कि जो आपके इनऑर्गेनिक सब्सटेंस से बने हुए हैं। इनऑर्गेनिक सब्सटेंस यानी कि जो हम इंडस्ट्रियल जो है वो फर्टिलाइजर्स का यूज़ करते हैं, जैसे एनपीके वगैरह का, ठीक है। तो हम केमिकल्स का यूज़ करते हैं, ठीक है, या फिर गार्बेज वगैरह जो है वो हम सॉइल में मिला देते हैं, या कुछ जर्मिसाइड वगैरह केमिकल्स वगैरह हम सॉइल में मिला देते हैं, तो उससे क्या होता है, सॉइल पोल्यूशन होता है, ठीक है। हमारे सॉइल की जो आ, एक तरह से गुण है वो ख़त्म होने लग जाते हैं, ठीक है। तो हम सॉइल पोल्यूशन को जो है वो कम कर सकते हैं by using organic waste. Organic waste मतलब क्या है कि हम जो है वो ऑर्गेनिक चीज़ों का यूज़ करके, ऑर्गेनिक खाद का यूज़ करके सॉइल पोल्यूशन को जो है वो कम कर सकते हैं, सॉइल की गुणवत्ता को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। इस चीज़ को आपने याद रखना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि न्यूक्लियर रिएक्टर्स, न्यूक्लियर पॉल्यूशन क्या होता है। देखो न्यूक्लियर पॉल्यूशन में क्या होता है, आपको रेडियो एक्टिव सब्सटेंस देखने को मिलते हैं। रेडियो एक्टिविटी की सब्सटेंस से अगर आपके एनवायरनमेंट में ज़्यादा हो जाता, जो हो जाता है रेडियो एक्टिविटी सब्सटेंस, तो आपको कैंसर लाइक जो है वो डिजीज़ देखने को मिलती है, ठीक है, न्यूक्लियर रिएक्टर्स की वजह से। तो न्यूक्लियर रिएक्टर्स की वजह से जो है आपको काफ़ी सारे जो है वो एनवायरनमेंट में पॉल्यूशंस देखने को मिलते हैं, ठीक है। रेडियो एक्टिव रेज की इंक्रीज देखने को मिलती है, ठीक है। जैसे अभी फोर जी और फाइव जी परीक्षण चला हुआ है, तो वो भी क्या है, वो एक तरह से रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है। उसकी वजह से क्या होता है, पॉल्यूशन की वजह से, रेडियो एक्टिविटी की वजह से जो है आपके क्या क्या मरते हैं, आपके बर्ड्स वगैरह मर जाते हैं, तो वो भी क्या है आपका एक तरह से न्यूक्लियर पॉल्यूशन ही है एक तरह से। इस चीज़ को आपने याद रखना है। अब देखिए आपका पॉपुलेशन क्या होती है। सबसे पहले देखिए पॉपुलेशन क्या होती है, किसी एक पर्टिकुलर एरिया में कितनी नंबर ऑफ स्पीशीज़ रह रही हैं और उनका अमाउंट क्या है, तो उसको क्या बोलते हैं हम, पॉपुलेशन बोलते हैं। मान लो ये एक डिस्ट्रिक्ट है, एक डिस्ट्रिक्ट में कितनी स्पीशीज़ रह रही है, कितने लोग रह रहे हैं, तो उस चीज़ को काउंट किया जाता है, तो क्या बोलते हैं उसको, पॉपुलेशन बोलते हैं। तो ग्रुप ऑफ जो है वो individuals of same same species at a given area is called population, ठीक है। अब पॉपुलेशन डेंसिटी क्या होती है, देखो पॉपुलेशन डेंसिटी 100 मीटर के एरिया में कितने लोग रहते हैं, ठीक है, total number of individuals present in per unit area, तो आपका वो क्या होती है, पॉपुलेशन डेंसिटी होती है। 100 मीटर के एरिया में कितने लोग रहते हैं या 1000 मीटर के एरिया में कितने लोग रहते हैं, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं, पॉपुलेशन डेंसिटी बोलते हैं। अब नेटलिटी क्या होता है, सिंपल देखिए नेटलिटी क्या होता है। नेटलिटी अगर आपके बर्थ रेट में इंक्रीज देखने को मिल रहा है, बर्थ रेट इंक्रीज हो रहा है, तो वो नेटलिटी होती है। और अगर देखो मोर्टेलिटी पूछा गया तो मोर्टेलिटी क्या होता है, अगर डेथ रेट में इंक्रीज देखने को मिल रहा है तो आपका मॉर्टेलिटी होता है। अब बर्थ रेट कैसे बढ़ रही है? सिंपल देखिए, हमारे पास आज बहुत सारी सुविधा हो चुकी है, हॉस्पिटल्स हो चुके हैं, तरह तरह के हमने ड्रग्स बना दिए हैं, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि आपका जो जीवन होता है वो बढ़ जाता है, नेटलिटी रेट जो है वो बढ़ जाती है, बर्थ रेट जो है वो बढ़ जाती है। हम यूज़ करते हैं ना मेडिसिन वगैरह का किसी की भी डिजीज़ के लिए, और हमारी जो डिजीज़ है वो जल्दी से क्योर हो जाती है, तो उसकी वजह से क्या होता है, आपका बर्थ रेट जो है वो बढ़ रहा है और डेथ रेट जो है वो कम होती है। इस चीज़ को आपने जो है याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। अब देखिए कमेंसल पॉपुलेशन एक्सप्लोजन क्या होता है। पॉपुलेशन एक्सप्लोजन क्या होता है? सिंपल देखो, एक पर्टिकुलर एरिया में अगर नंबर ऑफ स्पीशीज़ जो है वो इंक्रीज हो रही हैं तो वो क्या होता है आपका पॉपुलेशन जो है वो एक्सप्लोजन होता है, ठीक है। पॉपुलेशन जो है वो एक्सप्लोजन होता है वो, ठीक है। इस चीज़ को आपने याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक कंडीशन आती है आपकी म्यूचुअलिज्म। म्यूचुअलिज्म कंडीशन क्या होती है? यहाँ पर देखिए, it is a functional association between two different species in which both the species are benefited. एक है स्पीशीज आपकी होस्ट और एक है आपकी गेस्ट। अगर होस्ट भी बेनिफिटेड है और गेस्ट भी बेनिफिटेड है तो आपका वो म्यूचुअलिज्म होता है। मान लीजिए आपके शरीर के अंदर, आपके शरीर के अंदर कुछ बैक्टीरिया रहते हैं, ठीक है। तो ये आपका शरीर है, यानी कि ये ह्यूमंस है और ये बैक्टीरिया का शरीर है, यानी कि गेस्ट है। होस्ट आपके ह्यूमंस हैं और बैक्टीरिया गेस्ट जो है आपके बैक्टीरिया है। तो बैक्टीरिया भी आपके शरीर में से फ़ायदा ले रहे हैं और आप भी फ़ायदा ले रहे हो, तो यानी कि वो क्या हो गया, आपका बेनिफिट हो गया, यानी कि वो क्या हो गया, आपका म्यूचुअलिज्म हो गया। आप देखिए कमेंसलिज्म क्या होता है। कमेंसलिज्म में देखिए यहाँ पर भी जो है वो होस्ट और गेस्ट होते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखो एक तो बेनिफिट होगा, एक बेनिफिट होगा, दूसरा जो है वो नाइदर बेनिफिट, ना तो उसको बेनिफिट होगा ना उसको जो है वो कोई हार्म होगा, तो वो क्या कंडीशन होती है आपकी, कमेंसलिज्म होती है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ठीक है। इस चीज़ को जो है वो आपने याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आज हमने इतना किया, एनवायरनमेंट के बारे में ख़त्म कर दिया है, थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत क्वेश्चन और कर लेते हैं थोड़े से। देखिए हमको क्या करना है, बायोडाइवर्सिटी के बारे में पढ़ना थोड़ा सा, बायोडाइवर्सिटी के बारे में। सिंपल देखो, लाइफ बायो को बोलते हैं और डाइवर्सिटी जो है वो वैरायटी को बोलते हैं। क्या बोलते हैं, लाइफ बायो को और डाइवर्सिटी वैरायटी को। सिंपल देखिए, जहाँ पर वैरायटी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, चाहे वो फ्लोरा हो चाहे वो फोना हो, वो रहते हैं तो वो आपका बायोडाइवर्सिटी होती है। फ्लोरा क्या होता है, प्लांट से रिलेटेड, और फोना क्या होता है आपका एनिमल से रिलेटेड, तो उसको बायोडाइवर्सिटी बोलते हैं। सिंपल देखिए, आप देखिए आपका ब्राज़ील जो है वो सबसे जो है वो बड़ी बायोडाइवर्सिटी है, सबसे बड़ी जो है वो बायोडाइवर्सिटी है, क्योंकि यहाँ पे अमेजन के फॉरेस्ट है। और देखो इंडिया जो है वो इंडिया भी एक तरह से खुद ब खुद जो है वो बायोडाइवर्सिटी है, इस चीज़ को याद रखना है। यानी कि इंडिया में भी जो है वो तरह तरह के जो है वो लोग, तरह तरह के जो है वो जानवर और तरह तरह के पेड़ पौधे जो है यहाँ पे देखने को मिलते हैं, तो उसको बायोडाइवर्सिटी बोलते हैं। जो बायोडाइवर्सिटी टर्म थी वो किसने दी थी? वो आपका डब्ल्यू जी रोजन ने दी थी, डब्ल्यू जी रोजन ने दी थी। और बायोडाइवर्सिटी की देख रेख कौन करता है? यूनेस्को करता है। और आपकी काफ़ी सारी संस्थाएं आई यू सी एन है, ठीक है, और आपका U N United Nation Environment Programme है, United Nation Educational Scientific Cultural Organisation, इसका हेडक्वार्टर आपका पेरिस में है। I U C N International Union of Conservation of Nature and Natural Resources, इसका हेडक्वार्टर में भी शायद आपका स्विट्जरलैंड में है। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर आपका नैरोबी कीनिया में है। तो ये जो सारी संस्थाएं हैं एनवायरनमेंट से रिलेटेड, वो आपकी जो है बायोडाइवर्सिटी की देखरेख करती है। इस चीज़ को आपने याद रखना है, ठीक है। तो अब बायोडाइवर्सिटी में आप सबसे पहले याद रखना कि हॉटस्पॉट्स क्या होते हैं। देखो ऐसे एरिया जो रिच है स्पीशीज़ में, लेकिन वो कांस्टेंट जो है वो थ्रीट में है, यानी कि वहाँ की जो साइज की सारी स्पीशीज़ हैं वो कांस्टेंट जो है वो थ्रीट में है, तो उसको क्या बोलते हैं आप? हॉटस्पॉट्स बोलते हैं। इंडिया में चार हॉटस्पॉट्स हैं अब, ठीक है। अब पहला देखो आपका Indo Burma, Indo Burma hotspots. दूसरा है आपका ईस्टर्न हिमालयन हॉटस्पॉट, हिमालयन हॉटस्पॉट। तीसरा आपको याद रखना है वेस्टर्न घाट हॉटस्पॉट, वेस्टर्न घाट हॉटस्पॉट। और चौथा है आपका सुंडालैंड हॉटस्पॉट। ये आपका जो है वो सुंडालैंड आपका निकोबार आइलैंड के आसपास है, ठीक है। तो चार हॉटस्पॉट हैं। और बायोजियोग्राफिकल रीजन्स, जहाँ पे किसी का स्टडी और ओरिजिन करते हैं हम, तो उसको बायोजियोग्राफिकल रीजन्स बोलते हैं। तो दस बायोजियोग्राफिकल रीजन्स देखने को मिलते हैं आपके, ठीक है। जिसमें डेक्कन आ जाता है, गैंगेटिक प्लेन आ जाता है, ठीक है, ईस्टर्न हिमालयन आ जाता है, वेस्टर्न हिमालयन आ जाता है, ट्रांस हिमालय आ जाता है, ठीक, वेस्टर्न घाट्स आ जाता है, ईस्टर्न घाट्स आ जाता है, कुछ कोस्टल इलाके आ जाते हैं, ठीक है, और कुछ एरिड एरिया आ जाते हैं, कुछ डेजर्टी एरिया एरियाज आ जाते हैं। तो ये सब क्या है आपके ज्योग्राफिकल रीजन्स है, टेन बायोजियोग्राफिकल रीजन्स देखने को मिलते हैं आपके, ठीक है। इन चीज़ों को आपने याद रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन बन सकता है यहाँ पे। अब देखिए कुछ और चीज़ें मैं बताता हूँ आपको कि नेशनल पार्क्स क्या होते हैं। ऐसे एरियाज जो इन सीटू कंजर्वेशन में आते हैं, यानी कि प्रोटेक्टेड एरियाज रहते हैं ये, प्रोटेक्टेड एरियाज होते रहते हैं ये इन सिटू कंजर्वेशन में। और ये चीज़ आप याद रखिएगा कि यहाँ पर कोई भी ग्रेजिंग वगैरह नहीं होती है, कल्टीवेशन वगैरह जो है वो नहीं, नहीं देखने को मिलती है। इनका लार्ज एरिया देखने को मिलता है और यहाँ पर जानवर जो है वो खुले में रहते हैं, जं-, जंगल में रहते हैं, तो वो नेशनल पार्क्स होते हैं। अब मैं कुछ नेशनल पार्क्स आपको नए नए गिना गिना देता हूँ, जैसे काजीरंगा नेशनल पार्क है, ये आपका असम में है, वन हॉर्न राइनोसोर्स के लिए फेमस है। हिमाचल के नेशनल पार्क याद रखिएगा, आपका great Himalaya national park Kullu में है, आपका Pin valley national park Lahaul Spiti में है, आपका इंद्रकिला नेशनल पार्क कुल्लू में है, खीर गंगा नेशनल पार्क आपका कुल्लू में है, और सिंबलवाड़ा नेशनल पार्क आपका जो है वो कहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश के पांवटा साहिब में है। ये आपको याद रखना, सिरमौर जिला में। अब देखो कुछ इंडिया के नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट, जैसे काजीरंगा मैंने बता दिया, मानस नेशनल पार्क असम में है, नामेरी असम में है, डिब्रू साइखोवा आपका असम में है, नए नए हैं, ओरांग नेशनल पार्क आपका जो है वो असम में है, ठीक है। और आपका काजीनाग जो है वो आपका जम-, जम्मू कश्मीर में है, दाचीगम जो है वो दश-, जम्मू कश्मीर में है नेशनल पार्क, ठीक है। हेमिस नेशनल पार्क जो है आपका लद्दाख में है, ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। सलीम अली नेशनल पार्क जो है आपका जम्मू कश्मीर में है, और अगर Salim Ali wild life sanctuary पूछा गया तो आपका गोवा में है, ये आपको याद रखना है। और भी आपको याद रखना कालेसर नेशनल पार्क ये और सुल्तानपुर नेशनल पार्क ये आपके हरियाणा में है, ये आपको याद रखना है। आ, चिल्का नेशनल पार्क और बर्ड सेंचुरी आपकी जो है वो उड़ीसा में है। और राजाजी नेशनल पार्क आपको याद रखना है आपको, ये आपका जो है वो उत्तराखंड में है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नेशनल पार्क आपको याद रखने हैं। दुधवा जो नेशनल पार्क है वो आपका यूपी में है, और नंदा देवी नेशनल पार्क कहाँ पर है आपका, ये उत्तराखंड में है। और फ्लावर वैली नेशनल पार्क भी आपका उत्तराखंड में ही बोला जाता है। और एक आपको याद रखना है वाल्मीकि नेशनल पार्क, ये आपका कहाँ पर है, बिहार में है, ये भी आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश में कान्हा, माधव, कान्हा, पन्ना, इस तरह से जो है वो नेशनल पार्क है। तो आपको काफ़ी सारे नेशनल पार्क याद रखने हैं। अब वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ के बारे में बता देता हूँ मैं आपको। वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ भी आपकी इन सीटू कंजर्वेशन में आती है, यानी कि प्रोटेक्टेड एरियाज़ में आती है। और एक तरह से याद रखना कि यहाँ पर जो है वो ग्रेजिंग वगैरह, कल्टीवेशन वगैरह जो है वो कुछ जो है वो अलाउ रहती है, ठीक है। और यहाँ पर जो है वो एनिमल्स जो है वो पिंजरे के अंदर बंद रहते हैं, ये आपको याद रखना है। तो मैं कुछ इंडिया हिमाचल की जो है वो नेशनल वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज याद करा, करा देता हूँ। जैसे आपको तुंडा वन्यजीव वन्यजीव विहार, तुंडा जो है आपका चंबा में है।
ठीक है, ये आपको याद रखना है। सिरमौर में रेणुका जी जो है वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपकी लाहौल स्पीति रीजन में है, ठीक है। शिल्ली जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपकी सोलन में है। सारे के सारे जो है याद रखनी है आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। शिमला, शिमला कैचमेंट वाटर वाली जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपकी शिमला में है, ठीक है। काफ़ी सारी जो है वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आपको वो याद कर लेनी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अब मैं आपको हर्बेरियम के बारे में बताता हूँ। हर्बेरियम क्या होते हैं? जहाँ पर हम हर्ब्स को प्रिजर्व करके रखते हैं। हर्ब्स को, हर्ब्स क्या होते हैं? जड़ी बूटियों को प्रिजर्व करके रखते हैं या पत्तियों को, लीव्स को प्रिजर्व करके रखते हैं, तो वो हर्बेरियम होता है। क्या होता है वो? हर्बेरियम होता है, ठीक है। और बॉटनिकल गार्डन्स याद रखिएगा, जहाँ पर हम किसी प्लांट की स्पीशीज़ को, चाहे रूट्स होंगी, चाहे लीव्स होंगी, चाहे स्टेम होगी, कोई भी ऑर्गन प्लांट का, उसको प्रिजर्व करके रखेंगे तो वो बॉटनिकल गार्डन्स होते हैं। यहाँ पर हम उसकी जो है वो स्टडी भी कर सकते हैं, ये आपको याद रखना है। तो बॉटनिकल गार्डन्स होते हैं, ठीक है। जैसे आपका कोई घर का गार्डन है जहाँ पे आपने फू-, फूल वगैरह पे उगाए हैं, तो वो क्या है आपका? वो बॉटनिकल गार्डन है एक तरह से, ठीक है। इस चीज़ को आपने याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो बायोडाइवर्सिटी के फ़ायदे देखिए, बायोडाइवर्सिटी के फ़ायदे क्या हैं? सबसे पहले तो आपको ये फूड चेन के लिए फूड प्रोवाइड करती है। सबसे पहले आप क्या खाते हो? फ्रूट्स खाते हो, फूड लेते हो, वो कहाँ से मिला आपको? बायोडाइवर्सिटी से मिल रहा है। दूसरा, आपका एग्रीकल्चरल इम्पोर्टेंस भी देखने को मिलता है। जो भी आपका फूड मिलता है वो कहाँ से मिलता है? एग्रीकल्चर से मिलता है। तो हम बायोडाइवर्सिटी से एग्रीकल्चर का भी फ़ायदा उठाते हैं। तीसरा, drugs and medicine. Drugs and medicine भी जो है हम यहाँ से लेते हैं, लेते हैं। जैसे आपका कैफीन होता है ड्रग, ठीक है, कॉफ़ी का ड्रग होता है ये, ठीक है, टी का ड्रग होता है आपका कैफीन, ठीक है, वो भी आपको कहाँ से मिलता है? वहीं से मिलता है। मॉर्फिन कहाँ से मिलता है आपको? वो ओपियम ट्री से मिलता है। कोडीन कहाँ से मिलता है आपको? वो भी आपको ओपियम ट्री से मिलता है, ये आपको याद रखना है। टैक्सोल जो ड्रग है आपको कहाँ से मिलती है? वो टेक्सस ब्रेविफोलिया से मिलती है। तो आपको कहाँ से मिले ड्रग्स? सारे के सारे बायोडाइवर्सिटी से ही मिल रही है आपको, ठीक है। अब बायोडाइवर्सिटी से जो है वो इंडस्ट्रियल इंपॉर्टेंस भी होती है। हम जो है वो व्यापार करने के लिए जो है वो जो है वो वूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। किसकी? शीप की वूल का, ठीक है, बायोडाइवर्सिटी से मिल रही है। एनिमल्स भी इसमें आता है ना। कॉटन का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। जूट हमको यहाँ से मिलता है, तो उससे क्या कर सकते हैं हम? व्यापार कर सकते हैं। इंडिगो की खेती व्यापार कर सकते हैं। अब देखिए, आप जो है वो स्पोर्ट्स पर्सन होते हैं अगर, तो स्पोर्ट्स के जो इक्विपमेंट्स हैं, हॉकी वगैरह कहाँ से बनती है, स्टिक वगैरह कहाँ से बनती है, बैट वगैरह कहाँ से बनते हैं, वो आपके जो है लकड़ी से बनते हैं। तो वो कहाँ से मिला आपको? वो आपका बायोडाइवर्सिटी से मिल रहा है। रिलीजियस इंपॉर्टेंस देखिए, जैसे तुलसी, उसको हम क्या बोलते हैं, ओसिमम सैंक्टम बोलते हैं, ठीक है, हम तुलसी की पूजा करते हैं, ठीक है। खेजरी ट्री, खेजरी ट्री की पूजा करते हैं कई लोग, ठीक है, साउथ इंडिया में। आप देखिए आपका जो पीपल वृक्ष है उसकी पूजा करते हैं, पीपल वृक्ष को हम क्या बोलते हैं, फाइकस रेलिगियोसा बोलते हैं, ठीक है। सारा का सारा क्या है वो कल्चरल इंपॉर्टेंस भी देता है बायोडाइवर्सिटी। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। तो बायोडाइवर्सिटी को बचाने के लिए हमने क्या करना है, सबसे पहले एफोरेस्टेशन करना है, यानी कि हमें पेड़ पौधों को जो है वो उगाना है, डिफोरेस्टेशन को जो है हमें कम करना है। डिफोरेस्टेशन करने की मतलब फॉरेस्ट की कटिंग जो है वो हमको कम करनी है, ठीक है। एफोरेस्टेशन करेंगे तो हमारा जो है वो ऑक्सीजन कंटेंट बढ़ेगा और कार्बन डाइऑक्साइड कंटेंट जो है वो डिक्रीज होगा। इस चीज़ को आपने याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। जो है थोड़ा सा अर्बनाइजेशन को कम करना है, रूरल डेवलपमेंट जो है वो ज़्यादा करना है, ठीक है। अर्बनाइजेशन को जो है वो कम करके रूरल डेवलपमेंट को जो है हमको ज़्यादा करना है, ठीक है। इससे हम पेड़ को उगा कर जो है वो सॉइल एरोजन को जो है वो रोक सकते हैं। यानी कि सॉइल का मतलब क्या है, सॉइल एरोजन का मतलब क्या है, एक स्थान से सॉइल अगर दूसरे स्थान पर जाते हैं तो वो किस वजह से जा रही है, क्योंकि उस इलाके में जो है वो पेड़ नहीं है। तो सॉइल एरोजन को भी हम रोक सकते हैं पेड़ उगाकर, ठीक है। इन चीज़ों को आपने याद यूज कर, बताना, याद रखना है। तो ये थे आज का आपका एनवायरनमेंट का लेक्चर, बायोलॉजी का लेक्चर। तो I hope आपको समझ आया हो अच्छे से, बिल्कुल बेसिक लेवल से मैंने सब आपको समझाया है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही करते हैं, कल फिर मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।